हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel BSc nursing RUHS information में। दोस्तों, आपको BSc nursing, pharmacy, DMLT, BPT सभी प्रकार के अपडेट एंड न्यूज इसी चैनल पर मिलने वाली है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि SECOND COUNSELLING अभी तक स्टार्ट क्यों नहीं हुआ और SECOND COUNSELLING में कॉलेज फिल करने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, कॉलेज चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इन सब के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि SECOND COUNSELLING अभी तक स्टार्ट क्यों नहीं हुआ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, अभी तक फर्स्ट काउंसलिंग ही यहाँ पर शो कर रहा है, जो कि पूरा हो चुका है पाँच बजे एक मार्च को। तो अभी तक SECOND COUNSELLING का अपडेट या लिंक अभी तक आया नहीं है। जैसे ही लिंक आएगा हम आपको इसी यूट्यूब चैनल पर बता देंगे। साथ ही आप अपने मोबाइल में भी चेक करते रहना, हम बता देते हैं आपको आपको कहाँ से चेक करना है SECOND COUNSELLING के बारे में। आप RUHS की वेबसाइट पर जाकर सेलेक्ट कोर्स करें, यूज़र नेम डालें, पासवर्ड डालें और उसके बाद में जो ये नंबर आ रहे हैं उनको डालें और लॉगिन करें और देखते रहिए कि SECOND COUNSELLING के लिए कुछ अपडेट आया या नहीं आया। आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल में ये सब कुछ कर सकते हो। तो आप इन पर चेक करते रहिए, जैसे ही लिंक आएगा हम आपको बता देंगे। और आपको यस और नो करना है। यदि आप नो नो करेंगे तो आप SECOND COUNSELLING में पार्टिसिपेट नहीं ले सकते। अगर आप SECOND COUNSELLING में पार्टिसिपेट लेना चाहते हो तो आपको यस पर क्लिक करना पड़ेगा। अब मैं बता दूं आपको कि SECOND COUNSELLING में कॉलेज फिल करने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आपको कॉलेज फिल करने का मौका नहीं मिलेगा। जैसे आपने अभी तक मान लो आपका नंबर दस कॉलेज है और उसमें से आपका नंबर सातवीं कॉलेज में आ चुका है, तो आप सातवीं से ऊपर वाले कॉलेज ही चेंज कर सकते हो, यानी कि छठी, पाँचवीं, तीसरी, इनको ही चेंज कर सकते हो। आप सातवीं के बाद में आठवीं को चेंज नहीं कर सकते हो। इसलिए आपको SECOND COUNSELLING में ये ऑप्शन दिया जाएगा कि आप ऊपर वाले कॉलेज में से कोई सी भी कॉलेज चूज कर सकते हो, बट नीचे वाले कॉलेज आपको चूज करने का मौका नहीं दिया जाएगा और अलग से कॉलेज फिल करने का मौका भी आपको नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। जितनी भी काउंसलिंग हुई है उनमें आपको ये सब कॉलेज फिल करने का मौका दिया नहीं गया है, इसलिए अभी भी ऐसा ही हो सकता है। पर वो डिपेंड करता है, अभी तक SECOND COUNSELLING का नोटिफिकेशन नहीं आया है। अगर SECOND COUNSELLING का नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा हम आपको बता देंगे। अगर उसमें कॉलेज फिल करने का मौका मिल जाएगा तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, आप कॉलेज चूज करके भर सकते हो। और जिन स्टूडेंटों को फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज नहीं मिला है वो घबराए नहीं, उनको SECOND COUNSELLING में कॉलेज मिल जाएगा।
तो दोस्तों SECOND COUNSELLING जो कि बहुत ही जल्द होने वाली है, पाँच या छः मार्च को जो कि चालू हो जाएगी। आलमोस्ट पाँच या छः मार्च को SECOND COUNSELLING चालू हो जाएगी, क्योंकि अभी तक फर्स्ट काउंसलिंग का कुछ प्रोसेस है जो चल रहा है, इसलिए आपकी SECOND COUNSELLING चालू नहीं हुई है। अगर दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए या कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट करके बताएँ। साथ ही आप WhatsApp group, Telegram group, Facebook group पर भी जुड़ सकते हो और हमसे क्वेश्चन साझा कर सकते हो। और दोस्तों जिन स्टूडेंट ने फर्स्ट काउंसलिंग भी नहीं करवाई है वो SECOND COUNSELLING में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, और जिन स्टूडेंट ने फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज मिली है उसमें रिपोर्टिंग एंड ज्वाइनिंग नहीं करवाई है वो भी SECOND COUNSELLING में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। तो दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट VIDEO में।